कि हमारें शुभाइब की है के व्यूर्ग रिख़ों कि अच्छ मुटिके नहीं हो चपा ये पता है मुझे क्हिन भी वह हिविए तो ते बंग होगा ? पर अब मंन मेरे शांति演 πεता है क्योंकों कि हमारा प्यारा पाब जी जो है Unband होने वाला है जी हाँ दोस्तों PUBG Mobile इंडिया में अन्वैन होने वाला है और यह official statement है PUBG Corporation की तरफ से जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर News 18 पर पोस्ट है आज सुभा का ही है यहाँ पर साफ साफ लिखा आया है कि PUBG Corporation has confirmed that it will be taking over all publishing responsibilities of PUBG Mobile within India last week और यह वाला पहरा बार लेव कर देते हैं according to PUBG Corporation it is aware of the whole situation it has also confirmed that PUBG Mobile will no longer be controlled by Tencent Games in India and that PUBG Corporation will take all publishing responsibilities इसका मतलब है कि Tencent को जो है वो PUBG Corporations हटा रही है अपने partnership से और सारी जो servers वगेरा सब data वगेरा है वो शायद इंडिया में ही बनाए या फिर साउथ कोरिया में ले जाएंगे वो लोग जहाँ पर PUBG Mobile South Korean version है वहाँ पर भाई साहब इसका मतलब है कि हमारा PUBG अब officially unban होने वाला है यह देखे हाई लोग statement ने क्या लिखा है fully understands and respects the measures taken by the government as the privacy and security of player data is a top priority for the company it hopes to work hand in hand with the Indian government to find a solution that will allow gamers to once again drop into the battlegrounds with fully compliant with Indian laws and regulations इसका मतलब है कि वो लोग game को unban करने वाले हैं बस servers को जो है वो लोग चाइना से अपनी यहाँ पर लेकर आएंगे यहाँ पर शायद इंडिया में ही बना ले servers या फिर साउथ कुरिया में ले जाएंगे यहाँ पर specifically mention तो नहीं है कि servers तब तक active रहेंगे या नहीं जैसे कि अभी active है अभी हम लोग खेल पा रहे हैं गेम को शायद active रहेंगे हम लोग खेल भी पाएंगे जिन इनके पास PUBG अभी भी installed है और जिन इनके पास uninstalled है वो लोग तो iOS वालो वो लोग करनी पाएंगे अगर वो लोग uninstall कर दिया है तो iOS वाले शायद नहीं खेल पाएंगे पर Android वाले तो आराम से खेल पाएंगे hopefully और यह servers जो है चाइना से साउथ कुरिया में ले जाने के लिए थोड़ा सा वक्त तो लेगा इसलिए तब तक के लिए शायद गेम ऑफिशली प्ले स्टोडिया आयोस अप स्टोर में नहाँ और इन लोग के पास गेम है भी वो लोग शायद गेम खेल पाएंगे इसली नोशू तो भाई लोग हाँ यह ओफिशल स्टेट्मेंट है पब जी हमारा अन्बैन होने वाला है जी हां दोस्तो हमारा पब जी हमारे पास वापस आ जाएगा उस दिन का इंतजार रहेगा जब हम लोग फिर से प्लेस्टोर या आप स्टोर में पब जी को देख पाएंगे और तब तक के लिए शायद सर्वर्स एक को डर्ने की कोई जरूरत नहीं पब जी वापस आ रहा है और हम लोग गेम को खेल पाएंगे प्लेन में बैठ के यह पाये एक्सलेंट वर्क जैसे कि हम लोग करते थे वैसे तो हाई लोग खुशी मनाओ हमारा पब जी वापस आ रहा है जै हिंद जैपब जी